स्वागत करता हूं दोस्तों Smart Technical चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बैंक अकाउंट npci से लिंक है या नहीं, इसे अपने मोबाइल से कैसे चेक करते हैं। दोस्तों कई बार ऐसा होता है जब आप कई सरकारी योजना का जो पैसा होता है जो आपके बैंक अकाउंट में जो भेजा जाता है वह npci से लिंक रहता है तभी आपके बैंक अकाउंट में पैसा जाता है। अगर npci से लिंक अगर आपका बैंक अकाउंट नहीं रहता है तो सरकारी योजना का पैसा नहीं जाता है। जैसे पीएम किसान सम्मान निधि का पैसा हो या कोई पेंशन का पैसा हो, आपका बैंक अकाउंट npci से लिंक रहता है तभी आपके बैंक अकाउंट में जाता है। तो ये जानना ज़रूरी होता है जो आपका जो बैंक अकाउंट है npci से लिंक है या नहीं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और किस प्रकार से चेक करते हैं इसके बारे में हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले अपने मोबाइल में गूगल या क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और सर्च में यहाँ पर टैप करना है UIDAI, ठीक है, इतना लिख करके और इसको सर्च कर देना है। दोस्तों ये लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। तो इसको सर्च करना है। सर्च करने के बाद अब आपके सामने में एक नया पेज खुल के आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, ये जो फर्स्ट वाला जो लिंक है इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। यहाँ पर UIDAI इसके ऊपर में क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में इस तरह का पेज खुल के आ जाता है। अब आपको क्या करना है, इस पेज को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है आधार सर्विस का, ठीक है। आपको एक बार आधार सर्विस के ऊपर में क्लिक कर देना है, यहाँ पर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने फिर से एक नया पेज खुल के आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, ये पेज को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है आधार लिंकिंग स्टेटस, ठीक है। यहाँ पर आधार लिंकिंग स्टेटस यहाँ पर मिल जाता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में एक ऑप्शन है check Aadhaar bank linking status, ठीक है। तो ये यहाँ पर check Aadhaar bank linking status के ऊपर में क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसमें दिया हुआ है view your Aadhaar and your bank account linking status, Aadhaar linking status is fetched from NPCI server, ठीक है। तो NPCI server से आपका बैंक अकाउंट लिंक है या नहीं, ये लिंक है यहाँ पर, तो इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने इस तरह का पेज खुल के आ जाता है। अब आपको चेक करने के लिए यहाँ पर npci से लिंक है या नहीं बैंक अकाउंट, आपको दो ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो आपको दोनों में से एक ऑप्शन को डाल करके और चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाता है। एक है यहाँ पर आधार नंबर से भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आधार नंबर अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आधार नंबर यहाँ पर बारह डिजिट का फिल करना है। अगर आपको वर्चुअल आईडी से चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर वर्चुअल आईडी के ऊपर में क्लिक करके और इस बॉक्स में वर्चुअल आईडी को डाल देना है, ठीक है। तो चलिए हम आपको बताते हैं आधार नंबर से कैसे चेक करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, ये जो कैप्चा है उसी तरह से इस बॉक्स में फिल करना है। उसके बाद में यहाँ पर सेंड ओटीपी के ऊपर में क्लिक कर देना है। अब आपके रजिस्टर्ड आधार नंबर आधार नंबर में जो रजिस्टर्ड मोबाइल है उस नंबर पर एक वन टाइम ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो चलिए यहाँ पर आधार नंबर और कैप्चा को डाल के हम बताते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आधार नंबर को डाल दिए हैं और ये यहाँ पर कैप्चा को डाल दिए हैं। उसके बाद में यहाँ पर सेंड ओटीपी के ऊपर में क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अब आपके आधार नंबर से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया है। उस ओटीपी को कॉपी करके और यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक। यहाँ पर ओटीपी को पेस्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पर ओटीपी को यहाँ पर पेस्ट कर दिए हैं। उसके बाद में यहाँ पर सबमिट वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर में क्लिक करना है। इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपका जो bank account NPCI से लिंक है या नहीं ये यहाँ पर खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं check Aadhaar bank linking status, congratulation your Aadhaar bank mapping है हैज़ बीन डन। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये NPCI से लिंक है और यहाँ पर फोर डिजिट आखिरी यहाँ पर आधार कार्ड का फोर डिजिट आखिरी यहाँ पर मिल जाएगा। और यहाँ पर बैंक लिंकिंग स्टेटस, तो यहाँ पर बैंक लिंकिंग स्टेटस यहाँ पर एक्टिव है। अगर NPCI से अगर लिंक नहीं रहता तो यहाँ पर इनएक्टिव बताता, ठीक है। तो यहाँ पर एक्टिव बता रहा है, इसका मतलब ये bank account जो है NPCI से लिंक है। उसके बाद किस डेट को यहाँ पर bank account NPCI से लिंक हुआ है यहाँ पर डेट भी मिल जाएगा देख देखने को। उसके बाद में यहाँ पर कौन से बैंक से npcilink है यहाँ पर बैंक का नाम भी मिल जाएगा। तो इस प्रकार से इस तरह से आप चेक कर सकते हैं जो आपका जो bank account है NPCI से लिंक है या नहीं। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।